हेलो एवरीवन, तो गाइस आप सबका स्वागत है आपके चैनल 4 you recipes में। और आप जो ये मोतियों जैसी क्रीमी और इतनी टेस्टी सी kheer देख रहे हो ना, इतना आसान तरीका बताने वाली हूँ, आपका दिल दिमाग सब खुश हो जाने वाला है। और दूसरी चीज़, ये टेंशन नहीं है कि यार एक दिन पहले भविष्यवाणी करनी पड़ेगी कि ओहो भाई कल को तो मुझे kheer खानी है, तो पहले Sabudana भिगो के रखो। भिगोने वाला भी झंझट ख़त्म है यहाँ पे। और फ्रिज में जब आप इस kheer को रख देते हैं और वो बहुत जम जाती है, खाने का भी मन नहीं करता, बहुत गाढ़ी सी हो जाती है। उससे बचने के लिए आपको क्या करना है ये भी मैं बताने वाली हूँ। और कभी-कभी kheer बनाते हुए साबूदाने की दूध फट जाता है, तो वो प्रॉब्लम ना आए उसके लिए क्या करना है वो भी मैं इसी रेसिपी में बताने वाली हूँ। तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि छोटी-छोटी सी बातें मैंने सब कुछ डिटेल में बताया हुआ है। एक बार अगर देख लोगे ना तो कभी भी आपको ये झंझट लगेगा ही नहीं बनाना। तो आ जाओ फटाफट, लेट क्यों कर रहे हैं, बनाना शुरू करते हैं इस प्यारी सी रेसिपी को। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है Sabudana और ये लिया है मैंने पौना कप, और इसी नीले वाले कप से जिससे Sabudana मैंने लिया है उसी से बाकी सारी चीज़ें नाप के डालने वाली हूँ। ये मैंने सात आठ काजू ले लिए हैं और छः सात अपना बादाम ले लिए हैं। और इसमें ना इलायची की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, तो आधा चम्मच मैंने ले लिया है इसमें इलायची पाउडर, मतलब सात आठ इलायची आपको इसके लिए चाहिए होंगी। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो आती है, हमें साबूदाने को धोना है। बिल्कुल भी रगड़ रगड़ के नहीं धोना, सिर्फ इस तरीके से उंगलियाँ घुमानी है और उसको धोना है। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर कचरा है, कुछ कचरा वचरा नहीं होता। जब Sabudana बनाते हैं तो उसके जो गोले गोले से देख रहे हो आप, ये बॉल जो होती हैं ये कुछ टूट जाती हैं। टूटने की वजह से क्या होता है, आप देख सकते हैं छोटे छोटे से कण दिखाई दे रहे होंगे आपको इसमें। तो इसकी वजह से क्या होता है, जैसे ये दूध में जाता है तो ये दूध को गाढ़ा करना शुरू कर देता है, क्योंकि एक तरह से स्टार्च होता है ना, स्टार्च का काम ही चीज़ों को गाढ़ा करना होता है। तो इसीलिए मैं इसको धो रही हूँ जिससे स्टार्च निकल जाए और दूध को ना बिना बात का गाढ़ा ना करे, ऐसा ना हो कि वो चिपचिपा लई जैसा लगे। इसको अच्छे से चार बार कम से कम इसको धोना, जिससे कि ये कण इसके निकल जाएँ। इसी की वजह से क्या होगा, जब आप इसको पकाएंगे तो वो जो गाढ़ापन होगा ना, वो दूध पक पक के गाढ़ा होगा, ना कि फर्जी वाला गाढ़ा बन गया। फिर फ्रिज में भी रखोगे ना तो वो बहुत ही थिक सी एक जेली सी बन जाती है। इसको धो लिया है, पानी इसमें से निकाल दिया है। ये ले लिया मैंने कुकर। कुकर क्या होता है कि भारी तले का होता है, इस वजह से क्या होती है जो आपकी kheer है ना वो नीचे लगने का खतरा कम हो जाता है। और ख़तरा और कम कैसे करना है आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो ये ले लिया मैंने घी, ये देसी घी लिया है एक डेढ़ चम्मच, और गैस को कर देना मीडियम। थोड़ा सा गर्म होने के बाद में इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ज़्यादा तेज़ गर्म कर दोगे ना अगर घी को तो ये जल जाएंगे, पकेंगे नहीं अच्छे से, क्रिस्पी नहीं होंगे। तो लगभग दो मिनट में ये हमारे भुन के तैयार हो जाते हैं। इनको अलग से निकाल लेंगे और ये थोड़ा सा घी बचा हुआ है इसको ऐसे ही रहने देंगे। और जिस कप से हमने ये Sabudana लिया था नाप के, उसी कप से एक कप नाप के हमने यहाँ पे पानी डाल दिया है। गैस को आपने कर देनी है पूरी तेज़ और इसको उबाल लगाने की ज़रूरत नहीं है पानी में, बस पानी गर्म हो जाना चाहिए, आधा मिनट या चालीस सेकंड में हो जाएगा।
और गर्म पानी में ही हम Sabudana डालेंगे, क्योंकि अगर ठंडे पानी में Sabudana डालोगे तो वो चिपचिपा हो जाता है। तो हम ये पानी में इसको क्यों पका रहे हैं, सीधा का सीधा दूध में क्यों नहीं डाल रहे हैं? हम इसीलिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि दूध में अगर हम सीधे सीधे Sabudana डालते हैं तो दूध के फटने का खतरा रहता है। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा इसका जो फटने का, दूध को फाड़ने का जो इसका नेचर है, जो इसकी प्रवृत्ति है, उसको कम कर रहे हैं। जैसे अगर हम नींबू के रस में थोड़ा पानी डाल देंगे तो दूध को फाड़ने की उसकी शक्ति थोड़ी कम हो जाएगी ना। तो इसी तरीके से आप इसको कुछ समझ सकते हैं। तो जैसे ही आपको लगे कि ये थोड़ा सा नीचे लगने लगा है तो आप गैस थोड़ा बीच में कम कर देना। इसका मकसद हमारा यहाँ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि इस साबूदाने को पका के हम यहाँ पे तैयार कर रहे हैं, ये इतनी जल्दी पकता भी नहीं है, बस इसीलिए कर रहे हैं जिससे कि ये दूध जब इसमें डालें तो ये फटे नहीं। तो हमको चार मिनट हो गई थी Sabudana को पकाते पकाते, उसका पानी बिल्कुल सूख गया था। तो ऐसे टाइम पे हमने इसके अंदर डाल दिया डाल दिया है दूध। तो दूध डाले हमने यहाँ पे तीन कप। ये मैंने ठंडा कच्चा दूध डाला है, आप कच्चा डालो, पका डालो, भुना मतलब ओला डालो, जो आपकी मर्ज़ी है वो डालो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये हमें क्या करना है, दूध को सिर्फ हल्का सा गर्म करना है, उबाल लाने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी हम किस लिए कर रहे हैं, जो थोड़ी बहुत संभावनाएं बची हों कि हाँ भाई Sabudana दूध के साथ मिलकर उसको फाड़ देगा, वो भी संभावनाएं हम बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं। जैसे कढ़ी को चलाते रहते हैं ना शुरुआत में, जिससे कि जो छाछ है, जो बटर मिल्क है वो उसमें जाके ना फटे, वही वाला हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। क्योंकि आगे जाके आपको ये मौका नहीं मिलेगा कि आप इस तरीके से चला पाएँ, क्योंकि हम शांति से बैठने वाले हैं इसको अभी रख के देखना क्या मस्त तरीके से तैयार होने वाली है। अगर आप इस टाइम पे चाहें तो ये केसर के धागे डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ। तो इसको पकते पकते दूध को पूरी तेज़ आंच पे हो गई है तीन मिनट। तो इसको बिल्कुल भी हमने उबाला नहीं है, बस थोड़ा सा धुआं आना शुरू हो गया है, गर्म हो गया और ये तैयार हो गया है। तो इस पे लगाते हैं हम ढक्कन और बिल्कुल गैस को कम कर देना है इस टाइम पे। कम गैस पे हमको इसको पकाना है अट्ठारह मिनट के लिए। आप गैस देखो किस तरीके की है मेरी। अगर आपको लगता है कि आपकी गैस इससे थोड़ी तेज़ चलती है बिल्कुल कम करने पे भी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, या तो आप अपने कुकर को रखो किसी तवे के ऊपर रखो, या फिर क्या करो जिस पे बैंगन भूनता है ना वो वाला स्टैंड आता है, पहले वो स्टैंड रखो, उसके ऊपर कुकर रखो। इससे क्या होगा कि आपकी जो साबूदाने की kheer है वो नीचे तले में जलेगी नहीं, लगेगी नहीं। तो क्या आप आवाज़ सुन सकते हैं कुकर पे जो सीटी की आवाज़ आ रही है, ये धीरे धीरे ऐसी ही आती रहेगी, सीटी नहीं बजेगी इसमें। सीटी नहीं बजनी चाहिए, इसका मतलब है कि आपकी गैस बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये जो रिंग है ये फर्जी रिंग है, फर्जी मतलब क्या है, चॉकलेट लेके आई थी उसके साथ में निकली तो नेल पेंट से मैच होगी, मैंने कहा पहन के देख लेते हैं यार, बढ़िया लग रही थी तो हाँ ठीक है, मजाक बना लो थोड़ी सी, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे अच्छी तो लग रही है। जब पाँच मिनट हो जाए इसको पकते पकते तो आपको इस तरीके से कुकर को गोल गोल घुमाना ही है, इसलिए कर रहे हैं क्योंकि शुरुआत में जो Sabudana होता है ना उसका नीचे बैठने की उसको आदत होती है, जैसे ही वो पकता है वो ऊपर आ जाता है। तो आप इस बर्तन में देख सकते हैं जैसे ये पक के तैयार होने लग रहे हैं तो ये ऊपर आ गया है Sabudana. पर अब हम कुकर में तो उसको चला नहीं सकते ना शुरुआत में, तो शुरुआत के टाइम पे आपको चाहिए कि वो नीचे ना बैठे, तो हमने सिर्फ पाँच मिनट बाद इस तरीके से घुमा दिया और आपका काम हो गया। मतलब आपको कुछ करना ही नहीं है इस रेसिपी में।
इसको पकते पकते हो गई थी अट्ठारह मिनट जब से मैंने कुकर का ढक्कन इस पर लगाया था, तो गैस मैंने कर दी है बंद। अब इसका जो प्रेशर है ना, कुकर को खुद से खुलने देना, मतलब इसकी सीटी ऊपर करके नहीं खोलना है इसको कि भाई सीटी को ऊपर करके सीटी निकाल दो और जल्दी जल्दी खुल जाएगा, ये मत करना बिल्कुल भी। तो मैंने कोशिश की ना देखो खोलने की, तो वो खुला नहीं क्योंकि अभी प्रेशर था उसके अंदर। तो ये देखो अब प्रेशर ख़त्म हो गया अपने आप से और ये खुल गया है कुकर। और आप देख सकते हैं कि कितना बेहतरीन इसका रंग आया है, इसको किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है यार, कितना क्रीमी इसका टेक्सचर है। अभी तो ये गर्म है, ये तो जब थोड़ी सी ठंडी होगी इसके जलवे देखने लायक होंगे। तो इसी गरम गरम में आपको क्या करना है, इलायची पाउडर डाल देना है और ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो आपको इसके अंदर डाल देने हैं। तो अब आपको इसमें फ़ायदा क्या है इस रेसिपी में, ये भी इसमें फ़ायदा है कि मैंने सबका सोचा है, जो लोग ऐसे हैं जिनको शुगर की प्रॉब्लम है उनको चीनी नहीं खानी तो इस टाइम पे आप उसको खा सकते हैं, जिसको शहद डालना है वो शहद डाल सकते हैं, जिसको इसके अंदर चीनी डालनी है चीनी डाल सकता है, मिश्री डालना चाहे तो मिश्री डाल सकते हैं। तो सब के लिए इस, इसके अंदर ऑप्शन है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चीनी, मैंने लिए एक चौथाई कप यानी कि वन फोर्थ कप चीनी डाल दिए, और ज़रूरत पड़ेगी आगे तो और डाल लेंगे, अपने घर की खेती है भाई, मतलब चीनी की नहीं है कि कितना डालें या कितना नहीं, वो अपने हाथ में है। तो अब आप देख सकते हैं कि इसकी क्रीमीनेस देख सकते हैं, एक एक दाना कैसे खिला खिला है ये भी आप देख सकते हैं। चीनी थोड़ी सी कम लग रही थी तो थोड़ी सी और डाल दी, तो यानी कि एक तिहाई कप मैंने इसमें चीनी डाल दिया। तो अब देखो गाइस, सच्ची सच्ची बताना कि किस किस के मुंह में पानी आया इस रेसिपी को देख के। इतना यमी ये रेसिपी बनी है और इतनी आसानी से, मतलब बैठ के मैं गेम खेल रही थी, इतनी देर में ये बन के तैयार हो गई है। अगर आप स्टूडेंट भी हैं ना, आपको लग रहा है कि घर से दूर हैं यार, पर फास्ट तो रखना है हमें, या फिर कुछ भी अच्छा खाना है, बहुत ही अच्छी चीज़ होती है Sabudana, अगर खाने के लिए सोचें आप, हेल्थ वाइज सोचें तो आप बना के खा सकते हो उसे। एक बर्तन लो, उसी में ही अपना फटाफट कर दो, अलार्म भरना आना चाहिए बस, थोड़ी देर में टाइमर जब बज जाएगा आपका, समझ जाओ कि आपकी जो kheer है वो बन के तैयार हो गई है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना ज़रूर बनता है, हेल्दी है, टेस्टी है और बहुत ही आसान है। तो अगर आपको ये प्यारी बेहतरीन सी यमी सी रेसिपी पसंद आई और बताने का तरीका और चीज़ें आपको पसंद आई हैं, जो टिप्स मैंने आपको इसमें बताई है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपकी कोई भी वीडियो आगे आने वाली ना छूटे। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, नहीं पसंद आई तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो में क्या पसंद आया, क्या पसंद नहीं आया। तो एंजॉय कीजिए बहुत ही यमी सुंदर प्यारी सी recipe. Till then take care, enjoy and bye bye.